तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 5th Semester के Political Science के सेकेंड पेपर के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है, Political Science की है और उनका सेकेंड पेपर है Political Science का, तो उनको एक कंप्लीट वीडियो जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में बहुत सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन एंड आंसर इंक्लूड हैं। और आप सभी को बताना चाहूँगा फिर से कि क्वेश्चन आंसर वाली सीरीज हमारी चालू हो चुकी है, तो जिसमें क्वेश्चन भी होंगे उसका उत्तर भी आपको मिलेगा और जो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे उनको भी टिक कराएंगे, आपको पीडीएफ फ्री में देने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये आपका अपना है चैनल success2u। अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी, अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको नहीं समझ में आता तो कोई बात नहीं, कुछ मत करिएगा, ठीक है। लेकिन चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, वर्ष जो है तृतीय वर्ष है, यानी कि B.A थर्ड ईयर है। ध्यान से देख लीजिए, कोई इसमें, अ, हवा हवाई बात नहीं, B.A थर्ड ईयर है, सेमेस्टर आपका पांचवा है और सब्जेक्ट Political Science है। प्रश्न पत्र का नाम है प्रिंसिपल्स ऑफ पब्लिक, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन, और सेकेंड पेपर है, ठीक है। तो प्रिंसिपल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़े संबंधित क्वेश्चन होंगे, ठीक है। हर सब्जेक्ट चाहे जो भी वो आठ यूनिट आठ चैप्टर में डिवाइड है, तो पूरा पूरा सिलेबस मैंने एक सेपरेट वीडियो में कवर कर रखा है, ठीक है। आज की इस वीडियो हम फर्स्ट यूनिट से जितने भी क्वेश्चन आज तक पूछे गए हैं और जितने भी आगे पूछे जाएंगे उनको मैंने कवर किया है, और फर्स्ट यूनिट में जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैंने इंक्लूड किए हैं, इससे बाहर का कुछ भी नहीं आएगा। आज की इस वीडियो में फर्स्ट यूनिट कवर करेंगे, फर्स्ट यूनिट से संबंधित क्वेश्चन आंसर। दूसरे दिन वीडियो हमारी जब आएगी तो उसमें second unit, third unit, fourth unit, इसी तरह सारे यूनिट हम आपको कवर कराएंगे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होंगे फर्स्ट यूनिट से संबंधित होंगे। पहला प्रश्न है कि लोक प्रशासन, अ, की परिभाषा दीजिए। तो मैंने सोचा ये सब क्वेश्चन जो है वह पिछले वर्ष के मैंने मॉडल पेपर से लिए हैं और प्लस इस, इस बार जो आपके एग्जाम होने वाले हैं 2025-26 में उसके बिहाफ में है, ठीक है। तो मैंने खुद से तैयार किए हैं छः से सात सालों के एक्सपीरियंस के हिसाब से। क्वेश्चन तो बार बार रिपीट होने वाले हैं, लेकिन मैंने खुद से अलग तरीके से तैयार किया ताकि आप अच्छे से समझ सकें, ठीक है। तो लोक प्रशासन की परिभाषा सबसे पहले जानेंगे, तो चलिए जान लेते हैं। आ, उत्तर लिखेंगे सिंपल सा कि लोक प्रशासन का अर्थ जो होता है, देखिए लोक का मतलब होता है पब्लिक, आम जनता, ठीक है, और एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब होता है, मतलब प्रशासन को इंग्लिश में बोलते हैं एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। तो लोक प्रशासन का अर्थ सिंपल सा मैंने आपको बता दिया, आम पब्लिक और जो प्रशासन होता है जिसको इंग्लिश में एडमिनिस्ट्रेशन बोलते हैं, ठीक है। तो सरकार की उन सभी प्रकार की, सरकार की उन सभी प्रकार की गतिविधियों से हैं, मतलब कि लोक प्रशासन का जो अर्थ है वो सरकार की उन सभी प्रकार की गतिविधियों से है जिनके द्वारा वह लोगों की देखभाल करता है, मतलब कि बहुत सारे नियम लाता है, बहुत सारे, अ, सुविधाएं देता है, ठीक है, और योजनाएं लाता है। तो उनके द्वारा जो आम लोगों की देखभाल होती है, उसी को लोक प्रशासन कहेंगे। या फिर आप लोग कह सकते हैं कि लोक प्रशासन को सकते हैं आपकी प्रशासन का वह भाग जो सामान्य जनता के लाभ के लिए होता है, सामान्य जो जनता उसके लाभ के लिए होता है, उसे लोक प्रशासन कहते हैं। आप जो भी परिभाषा लिखे वो आप बेटर लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया लोक प्रशासन का स्वरूप, यानी लोक प्रशासन से जितने भी प्रश्न पूछे गए वो सब हम कवर करा देंगे और आपको पक्का सफलता मिलेगी। तो लोक प्रशासन का स्वरूप जानते हैं, ध्यान से सुनेंगे। लोक प्रशासन दोहरे स्वरूप वाला है। पहला पॉइंट पकड़िए, लोक प्रशासन जो है वो दोहरे स्वरूप वाला है, या अध्ययन मतलब कि सीखना, अध्यापन मतलब सिखाना, ठीक है, मतलब सिखा, सीखना और सिखाना एवं अनुसंधान का शैक्षणिक विषय होने के साथ साथ क्रियाशील विज्ञान भी है, मतलब कि प्रगति करने वाला, आगे बढ़ने वाला विज्ञान भी है। आमतौर पे या फिर आमतौर से प्रशासन एक क्रिया भी है और प्रक्रिया भी है, मतलब कि क्रिया भी है और प्रक्रिया भी है। जैसे यहाँ पर कहा गया कि अध्ययन भी है और अध्यापन भी है, सीखता भी है, सिखाता भी है, ठीक है, और क्रिया भी है और प्रक्रिया भी है। लोक प्रशासन का संबंध सार्वजनिक नीति के निर्माण और क्रियान्वयन से है, ठीक है। लोक प्रशासन जो है उसका जो संबंध है, उसका जो रिलेशन है वो सार्वजनिक मतलब कि आम चीज़ें, या फिर आप लोग कह सकते हैं कि सार्वजनिक सभी लोगों को, ठीक है, सब सभी लोगों की जो नीति है, ठीक है, सभी लोगों के लिए जो नीति बनाई गई है उनके निर्माण से है और उसका जो प्रक्रिया हो सके, क्रिया हो सके उससे है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे लोक प्रशासन के स्वरूप के बारे में। तो पहला पॉइंट तो दोहरे स्वरूप वाला है, फिर जैसे कि यहाँ पर दोहरे स्वरूप का मतलब अध्ययन अध्यापन, और यहाँ पर क्रिया और प्रक्रिया, इन पॉइंट को आपको कवर कर लेना बस, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। ऐसे क्वेश्चन आएंगे, ये मैंने अपने लिए मतलब कि अपने हिसाब से तैयार किए हैं ताकि आप अच्छे समझ सके बिल्कुल, ठीक है। लोक प्रशासन का क्षेत्र, ऐसा क्वेश्चन आएगा कि लोक प्रशासन के क्षेत्र के बारे में बताइए, फिर लोक प्रशासन के क्षेत्र से आप क्या समझते हैं। तो चलिए इसका उत्तर लिखेंगे कि एक अध्ययन विषय के क्षेत्र का मतलब, या फिर एक अध्ययन विषय क्षेत्र का मतलब या अभिप्राय है कि उस विषय के अधिकार क्षेत्र में कौन-कौन से कार्य या क्रियाएं सम्मिलित हैं या फिर क्रियाएं सम्मिलित की जाती हैं। मोटो मोटे तौर पे या फिर मोटी बात में कह सकते हैं कि हम कह सकते हैं कि लोक प्रशासन का क्षेत्र राज्य तथा सरकार के क्षेत्र के समरूप है, किंतु यदि हम सूक्ष्म रूप से यानी कि छोटे रूप में, माइक्रो रूप में विचार करें तो इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि लोक प्रशासन का क्षेत्र अभी पूर्णतया स्पष्ट नहीं हो पाया है, क्योंकि सब कुछ मूलभूत प्रश्नों का सर्वमान्य हल खोजा रहा है, ठीक है। यहाँ पर मेन पॉइंट पकड़िए, क्या लिखा कि एक अध्ययन विषय के क्षेत्र का अभिप्राय, मतलब कि इसको अभी अध्ययन किया जा रहा है, मतलब पूरी तरह से अभी कवर नहीं हो पाया पूरा क्षेत्र, ठीक है। तो ये जो है वो अध्ययन विषय के क्षेत्र का मतलब है या फिर अभिप्राय है, जिसके बारे में अभी जाना जा रहा है, ठीक है, सीखा जा रहा है, उसके बारे में लर्न किया जा रहा है, अंदर तक उसके बारे में नॉलेज लिया जा रहा है, ठीक है। और उस विषय के अधिकार क्षेत्र में कौन-कौन से कार्य किए गए हैं, मतलब कि उस विषय में यानी लोक प्रशासन के क्षेत्र में कौन-कौन से कार्य किए जा रहे हैं और कौन-कौन से कार्य किए जा रहे हैं और कौन-कौन से कार्य जो हैं वो पेंडिंग है या फिर सम्मिलित हैं, इन सभी पर इसमें लिखा जाएगा उत्तर, ठीक है। उसके बाद आप सिंपल भाषा में कहेंगे कि मोटे तौर पर हम कह सकते हैं कि लोक प्रशासन का क्षेत्र राज्य सरकार के क्षेत्र के समरूप है, मतलब कि जो राज्य होता है और जो सरकार होती है, ठीक है, इन दोनों क्षेत्र के समरूप है, मतलब कि इक्वल है आप लोग कह सकते हैं, ठीक है, इक्वल है। किंतु यदि हम सूक्ष्म रूप से यानी कि छोटे विचार से सोच, सोचें तो इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि लोक प्रशासन का क्षेत्र जो है अभी तरह पूरी तरह स्पष्ट नहीं हो पाया है, ठीक है, पूरी तरह उसके बारे में अध्ययन नहीं कर पाए हैं, पूरी तरह अभी वहाँ से कंप्लीट नॉलेज नहीं मिल पाई है, ठीक है, उसके बारे में हम एनालिसिस नहीं कर पाए हैं, ऐसा लिख सकते हैं बिल्कुल सिंपल भाषा में। अगला प्रश्न है कि लोक प्रबंधन का महत्व बताइए। ऐसा क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि लोक प्रबंधन का महत्व, हालांकि क्वेश्चन हमेशा रिपीट नहीं हुआ ये, लेकिन कभी कदार आया है तो छोटा परिचय इसके बारे में जान लेते हैं। लोक प्रशासन या फिर लोक प्रबंधन, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है। तो लोक प्रशासन का महत्व समझिए, ठीक है। प्रबंधन तो कभी कदार आता है, लेकिन क्वेश्चन जो होते हैं ना, क्वेश्चन का जो अर्थ होता है, मतलब होता है, वो एक ही होता है, पर घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हो सकता है लोक प्रबंधन आ जाए, हो सकता है लोक प्रशासन आ जाए, तो लोक प्रशासन पर ध्यान देंगे, लोक प्रशासन के महत्व के बारे में। तो उत्तर लिखेंगे कि लोक प्रशासन आधुनिक राज्य का दर्पण है, मतलब कि करंट समय, आधुनिक समय का राज्य का जो दर्पण है, यह मानव जीवन के बहुमुखी विकास की दिशा व दशा दोनों में ही लोक प्रशासन का अमूल्य योगदान है। मतलब कि जो लोक प्रशासन है वो आधुनिक राज्य का दर्पण है, मतलब कि वो जो इस समय का राज्य है उसके बारे में वो हर तरीके से सोचता है कि उसका विकास हो सके, उसके लिए अच्छी नीतियाँ आएँ, अच्छे अच्छे सुविधाएं मिले, योजनाएं आएँ, ताकि जो आम जनता है, जो पब्लिक है, समाज में रहने वाला जो आदमी है, उसका विकास हो सके, ठीक है। तो वही बात बताई गई है कि लोक प्रशासन आधुनिक राज्य का दर्पण है या मानव जीवन के, यानी कि जो मानव मनुष्य का जीवन है उसमें वो अपना योगदान दे सके, मतलब कि जितना भी हो सके योजनाओं के माध्यम से, नीतियों के माध्यम से गवर्नमेंट, ठीक है, या फिर आप कह सकते हैं लोक प्रशासन जो है, और मानव जीवन के बहुमुखी यानी कि सभी तरीके से उसका विकास हो सके, उसकी दिशा और दशा, मतलब कि कौन सी कंडीशन में वो है और कौन सी दिशा जा रहा है, उन सभी पर वो अपना योगदान दे सके। कौन? लोक प्रशासन, ठीक है। तो यही यहाँ पर आपको लिखना है। लोक प्रशासन का जो उद्देश्य है जनहित है, मतलब कि जनहित, मतलब कि जन मतलब लोग और हित मतलब उनका कल्याण, ठीक है। तो जनहित में है कि उनका किसी तरह का हित हो सके, उनका भला हो सके, आम जनता का जो जन है, जो लोग हैं, यही मुख्य उद्देश्य है लोक प्रशासन का। तो सबसे पहले इस पॉइंट को जरूर लिखेंगे कि लोक प्रशासन का जो मुख्य उद्देश्य है वो जनहित है, मतलब लोगों का हित करना, लोगों के बारे में सोचना, लोगों को कल्याण के बारे में सोचना, अधिक से अधिक जनता का हित हो, मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करें, ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश किया जाता है कि आम जनता का हर तरीके से उनको जो योजनाएं मिलती हैं, जो पॉलिसियाँ आती हैं या फिर उनको समस्याएं जो आती हैं वो ना आएँ।
ठीक है, वही बताया गया है कि अधिक से अधिक जनता जनता का हित हो, इसलिए प्रशासन में सुधार और नए वैज्ञानिक आविष्कार भी आवश्यकता है। मतलब कि जनता को समस्या ना हो, इसलिए समय समय पर अपडेट्स डाले जाते हैं ताकि कोई भी काम हो, कोई भी चीज़ें हों, वो आसान से आसान शब्दों में या फिर आसान से आसान सुविधाओं में आप तक पहुंचाई जाएँ। ठीक है, और उसके लिए दिन प्रतिदिन जो वैज्ञानिक लोग हैं, जो आविष्कारक लोग हैं, हर क्षेत्र में अपना बेस्ट देने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जो आम जनता है, जो आम पब्लिक, आप हम हैं, हमको हर सुविधाएँ मिल सके। जैसे कि गवर्नमेंट ने बहुत सारी स्कीम्स लाई, जैसे कि एग्जांपल के रूप में समझते हैं, हालाँकि भाई हम तक आप आप लोगों को मालूम है कि पहले जो वजीफ़ा मिलता था, आपने सुना होगा, जो स्कॉलरशिप की सिंपल सी बात है जिसके बारे में आप जानते हैं, पहले आपने आठवीं या फिर पाँचवीं क्लास में देखा होगा, आपको फिजिकली रूप में यानी कि हैंड टू हैंड हाथों में वजीफ़ा यानी कि कैश के रूप में दिया जाता था सरकारी स्कूलों में। लेकिन आज देखिए इतना टेक्नोलॉजी, इतना ज़्यादा आविष्कार हुआ, इतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ है, इतनी ज़्यादा सुविधाएं आई, अब देखिए अब आप लोगों को कैश नहीं मिलता, अकाउंट में जाता है पैसा डायरेक्ट। ठीक है, ठीक है, ताकि बीच में जो दलाल लोग हैं या फिर जो घूसखोरी कर लेते हैं, वो चाहे मास्टर हो चाहे अधिकारी हो, वो उनको ना मिल सके। तो ये सिर्फ एक मैं उदाहरण दे रहा हूँ, एक छोटा सा, बाकी हर क्षेत्र में देखिए पहले साइकिल चलती थी, देखिए धीरे धीरे इंप्रूवमेंट हुआ, मतलब कि कुल मिला के हर क्षेत्र में, चाहे वो सरकारी क्षेत्र हो चाहे प्राइवेट सेक्टर हो, हर चीज़ में सुधार आया है। ठीक है, इस तरह लिखेंगे इसका उत्तर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोक प्रशासन क्या है, इसकी परिभाषा दीजिए, एक अनुशासन के रूप में इसका विकास पर चर्चा कीजिए। मतलब कि लोक प्रशासन की परिभाषा या होता क्या है, और फिर एक अनुशासन मतलब कि एक नियम कानून के रूप में इसका विकास जो हो सके इसके बारे में बताइए। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। उत्तर लिखेंगे कि प्रशासन का वह भाग जो सामान्य जनता के लाभ के लिए होता है, मतलब प्रशासन का वह भाग, वो पार्ट जो आम जनता, सामान्य जनता जो होती है उसके लाभ के लिए, उसके, उसको प्रॉफिट हो सके उसके लिए होता है, उसी को लोक प्रशासन कहते हैं। मेन पॉइंट पकड़िए, एकदम सिंपल परिभाषा, एकदम एकदम आप इतना सोचिए कि इतना सिंपल परिभाषा आप समझ कोई पेश ही नहीं कर सकते जितना मैंने पेश कर दिया। सिंपल सी बात, प्रशासन का वह भाग जो आप हम सामान्य जनता है, आ हमारे आपके लाभ के लिए होता है, उसी को हम लोक प्रशासन कहते हैं। बस। लोक प्रशासन का संबंध सामान्य नीतियों, सार्वजनिक नीतियों से होता है। मतलब लोक प्रशासन का जो संबंध है, सामान्य नीति होती है, कुछ पॉलिसी बनाई जाती है गवर्नमेंट की, ठीक है, उनके तहत ही आप सभी को सुविधाएं या फिर उनके तहत ही आप सभी को कुछ नियम बताए जाते हैं, उसी को फॉलो करके आप आगे बढ़ सकते हैं। सार्वजनिक नीतियाँ और सामान्य नीतियाँ, जो लोक प्रशासन का संबंध जो है सामान्य नीतियाँ अथवा सार्वजनिक नीतियों से होता है। एक अनुशासन के रूप में, एक अनुशासन मतलब कि एक अनुशासित रूप में, या फिर जिसको आप लोग बोल सकते हैं अनुशासन तो समझते हैं, मतलब कि नियम कानून से, मतलब कि एक अच्छे इंसान बच के या फिर अच्छी चीज़ें या फिर सही एकदम जिसको बोलते हैं सही चीज़ों में, ठीक है, चाहे वो इंसान हो या फिर कोई सुविधा हो या फिर कुछ भी पॉलिसी हो, अनुशासन, अनुशासित या फिर अनुशासन में रहकर, अनुशासन के रूप में इसका अर्थ वह जनसेवा है।
अनुशासन के रूप में इसका अर्थ वह जनसेवा है जिसे सरकार कहे जाने वाले व्यक्तियों का एक संगठन करता है और इसका प्रमुख उद्देश्य, इसका प्रमुख उद्देश्य और अस्तित्व का आधार सेवा है। कुल मिला के सेवा करना हर तरीके से, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे, इसके बारे में परिचय ध्यान रखेंगे। उसके बाद है लोक प्रशासन का जनक कौन है। जैसे क्वेश्चन आ जाए कि लोक प्रशासन की शुरुआत या फिर लोक प्रशासन मतलब कि इसका जो जनक कौन है लोक प्रशासन का, ठीक है। तो लोक प्रशासन जो जनक है या फिर इसकी जो शुरुआत है एक तरीके से कह सकते हैं, इसके बारे में एनालिसिस करना कि इसको लोगों तक जानकारी होना, इसके बारे में एक गवर्नमेंट के माध्यम से लोगों तक, गवर्नमेंट के माध्यम से लोगों तक सुविधाएँ देना, ठीक है। तो इसका जनक कौन है लोक प्रशासन का? तो लोक प्रशासन का जो जनक है वो वुडरो विल्सन है, ठीक है। ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सिंपल सा लिखेंगे, लोक प्रशासन का जनक वुडरो विल्सन। अगला है कि लोक प्रशासन का विकास कैसे हुआ धीरे धीरे, मतलब कि इसका लोक प्रशासन के बारे में तो आप जान लिया कि इसके उद्देश्य क्या है और इसकी परिभाषा जान ली। अब लोक प्रशासन का विकास कैसे हुआ, कैसे शुरुआत हुई इसकी, कैसे स्टेप बाय स्टेप विकास हुआ इसका, उसके बारे में जानते हैं। लोक प्रशासन का विकास क्रम में उन्नीस सौ सैंतालीस, सत्ताईस और सैंतीस के मध्य, ध्यान से सुनेंगे, उन्नीस सौ सत्ताईस और सैंतीस के मध्य प्रशासन यानी कि जो एडमिनिस्ट्रेशन जिसको बोलते हैं उसके सिद्धांत पर बल दिया गया। विकासशील समाजों में कार्यरत नौकरशाही व्यवहार में स्वायत्त होती है। प्राचीन काल में मिस्र की नील नदी के रख रखाव हेतु कर्मचारी तंत्र के रूप में प्रशासन का विकास हुआ और 1927 में प्रकाशित डब्ल्यू एफ से ही इसकी जो है वो शुरुआत हुई, ठीक है। इसका विकास का क्रम यहीं से शुरू हुआ। तो ये रहा इसका बेसिक परिचय। बाकी डिटेल में आपको हम जो हमारी महासंग्राम वीडियो चलेंगे उसमें कवर करा देंगे। अभी सिर्फ बेसिक परिचय दिया है, बाकी आप क्वेश्चन बैंक इंटरनेट पर सर्च करके पढ़ सकते हैं डिटेल में इसके बारे में, ठीक है। बाकी अभी के लिए इतना लिखेंगे कि लोक प्रशासन के विकास के क्रम में जो कि है उन्नीस सौ सत्ताईस से शुरू हुआ और उन्नीस सौ सैंतीस के मध्य इसमें जो है उस प्रशासन के सिद्धांतों पर मुख्य बल दिया गया, बहुत योगदान दिया गया। और विकासशील समाजों में यानी कि जहाँ पर लोग बढ़ रहे हैं या फिर समाज के लोग को ज़रूरत है विकास की, तो वहाँ पर ये कार्यरत है, नौकरशाही व्यवहार में स्वायत्त होती है, ठीक है। इस वजह से प्राचीन काल में उदाहरण दिया गया है कि प्राचीन काल में मिस्र की नील नदी के रख रखाव हेतु कर्मचारी तंत्र के रूप में प्रशासन का विकास हुआ था, ठीक है। अगर पुराने समय की बात करें तो इसका जो शुरुआत है वो मिस्र के नील नदी के रख रखाव हेतु कर्मचारी तंत्र के रूप में प्रशासन का विकास हुआ था, ठीक है, प्राचीन काल में, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे, शुरुआत प्राचीन काल से हुई लेकिन जो मुख्य विकास का जो क्रम है वो उन्नीस सौ सत्ताईस से चालू हुआ, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि लोक प्रशासन का विकास आधुनिक काल में, अभी तक आपने जाना कि प्राचीन काल में, अब जानिए आधुनिक काल में।
तो इसका उत्तर लिखेंगे कि लोक प्रशासन का विकास आधुनिक समय में अठारहवीं शताब्दी के अंतिम चरण से माना जाता है। इस समय सरकार का कार्य बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, जिससे यह समस्या सामने आने लगी कि सरकार के कार्यों को किस प्रकार बेहतर ढंग से किया जा सके और इसके प्रशासनिक समस्याओं के अध्ययन तक उसके अनुसंधान की आवश्यकता महसूस होने लगी थी कि लोक प्रशासन क्रिया के रूप में प्राचीन समय से ही विद्यमान है। वही बात ना, वही ऊपर आप, अभी ऊपर मैंने आपको बताया था ना कैसे विकास हुआ, तो उन्नीस सौ सत्ताईस और उन्नीस सौ सैंतीस के मध्य से हुआ। उसके बाद फिर बताया गया था कि प्राचीन प्राचीन काल से उसमें मिस्र नदी, नील नदी, ठीक है, मिस्र की नदी, नील नदी पे वहीं पे रख रखाव से इसकी शुरुआत हुई थी। और वही चीज़ यहाँ पर बताई गई कि लोक प्रशासन क्रिया के रूप में प्राचीन समय से ही विद्यमान है, मतलब पुराने समय से ही विद्यमान है, लेकिन अध्ययन की एक शाखा के रूप में इसका उदय वर्तमान काल में ही संभव हो पाया, मतलब कि आधुनिक काल में, जो कि उन्नीस सौ सत्ताईस बताया गया है, ठीक है, हो पाया है। और आधुनिक काल में राजनीतिक शास्त्रों के ग्रंथों तथा राजनीतिक के संस्मरणों में समय समय पर प्रशासनिक विषय पर चर्चा की जाती थी, लेकिन अभी लोक प्रशासन को अध्ययन का स्वतंत्र विषय नहीं माना जाता था। मतलब कि अभी तक लोक प्रशासन को अध्ययन का स्वतंत्र विषय नहीं माना जाता था। और इस प्रकार लिखेंगे कि कैसे लोक प्रशासन का विकास आधुनिक काल में हुआ और स्टेप बाय स्टेप जानकारी ऐसे लिखेंगे, पूरे नंबर मिलेंगे। काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न है कि लोक प्रशासन तथा निजी प्रशासन में तुलना कीजिए। ये फिर क्वेश्चन हो सकता है कि निजी और लोक प्रशासन में डिफरेंस बताइए, संबंध बताइए, ठीक है, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है, तुलना भी हो सकता है। तो उत्तर लिखेंगे, ध्यान से सुनेंगे कि यद्यप निजी प्रशासन तथा लोक प्रशासन दोनों जनता के वर्ग या वर्गों से संबंध रखते हैं, परंतु लोक प्रशासन का क्षेत्र निजी प्रशासन की अपेक्षा बहुत विस्तृत होता है। यानी कि जो निजी प्रशासन होता है उसका जो क्षेत्र होता है वो छोटा होता है, लेकिन जो लोक प्रशासन होता है इसका जो क्षेत्र होता है वो बहुत बड़ा होता है, यानी कि विस्तृत होता है कंपेरिजन टू निजी प्रशासन, ठीक है। दोनों प्रशासनों में बहुत कुछ समानता होते हैं, मतलब कुछ चीज़ें समानताएँ होती हैं, यानी कुल मिला के दोनों का जो उद्देश्य है जनहित, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे बस, ठीक है। तो दोनों प्रशासनों में बहुत कुछ समानता होती है, मतलब कुछ चीज़ें सेम होती हैं, जैसे कि जनहित, मतलब कि सभी का कल्याण करना, इसका भी कार्य है, इसका भी उद्देश्य है लोक प्रशासन का भी और निजी प्रशासन का भी, ठीक है। तो दोनों प्रशासन में बहुत कुछ समानता होते हुए भी व्यापक अंतर होता है। साइमन के अनुसार, जो कि पूर्व विद्वान हैं, इन्होंने कहा कि लोक प्रशासन में नौकरशाही होती है, लोक प्रशासन में नौकरशाही होती है, मतलब कि नौकरों के माध्यम से लोगों को, जैसे भाई गवर्नमेंट रहेगी तो भाई कर्मचारी तो रखेगी रखेगी, उनके माध्यम से लोगों की हेल्प होती है। जबकि निजी प्रशासन में व्यावसायिक पुट होता है और लोक प्रशासन का आधार राजनीतिक होता है भाई, क्योंकि भाई इलेक्शन पड़ेगा, पार्टियाँ होंगी, ठीक है, तभी सरकार बनेगी, ठीक है। तो इसका संबंध जो है लोक प्रशासन का, ये राजनीतिक, इसका जो संबंध है, या फिर आप लोग सकते हैं मुख्य आधार जो है वो राजनीतिक होता है, किंतु निजी प्रशासन गैर राजनीतिक होता है और आधारों पर निर्मित होता है। मतलब कि लोग देखते हैं बहुत सारे लोग हेल्प करते रहते हैं, मदद करते रहते हैं, किसी किसी भी सोसाइटी के होते हैं, किसी भी आप लोग जो देखते हैं कि बहुत सारे फाउंडेशन अलग अलग नाम से फाउंडेशन चलते हैं, तो उन लोगों के माध्यम से हेल्प होती है नहीं आम जनता की, ठीक है। और जो आपका लोक प्रशासन होता है, इसमें भैया पार्टियाँ होती हैं, इलेक्शन होता है, तो इसका मुख्य आधार राजनीतिक है। इसीलिए यहाँ पर बताया गया है कि लोक प्रशासन का आधार राजनीतिक होता है, किंतु निजी प्रशासन गैर राजनीतिक होता है, मतलब कि इसमें कोई राजनीति नहीं होती, ठीक है। उनका मन है, उनकी इच्छा है, या फिर उनकी सोच है, उनका फाउंडेशन है, वो हेल्प करते हैं, उनके पास सोर्स है तो वो मदद करते हैं, उनको अच्छा लगता है बस, ठीक है, लोगों को मदद करने में। गैर राजनीतिक आधार पर निर्मित होता है और लाल फीता शाही लोक प्रशासन की विशेषता है, किंतु निजी प्रशासन में उसके लिए कोई स्थान नहीं होता है। तो इस प्रकार लिखेंगे, दोनों में तुलना करेंगे या फिर संबंध, या फिर आप लोग कह सकते हैं कि अंतर। हेल्पफुल प्रश्न ये भी है, आने की पूरी उम्मीद है। अगला प्रश्न है कि लोक प्रशासन और निजी प्रशासन में अंतर। देखिए ऊपर क्वेश्चन तुलना था, नीचे अंतर भी आ गया, चलिए भी जान लेते हैं, ठीक है, है सिमिलर ही। तो मुख्य अंतर के अनुसार देखा जाए तो लोक प्रशासन सरकार के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए संसाधनों के प्रबंधन की एक राजनीतिक प्रक्रिया है। ध्यान से सुन लीजिए, लोक प्रशासन सरकार के उद्देश्य यानी सरकार के जो उद्देश्य होते हैं उनको प्राप्त करने के लिए संसाधनों के प्रबंधन की एक राजनीतिक प्रक्रिया होती है। राजनीतिक माध्यम से लोगों को आ, मतलब कि हेल्प की जाती है। उनका उद्देश्य होता है भैया कि हम लोगों की हेल्प करेंगे, लोगों का भलाई करेंगे, लोगों को सुविधाएँ देंगे तो हमको वोट देंगे, वोट देंगे तो हमारी सरकार बनेगी, हमारी सरकार बनेगी तो हम कमाएंगे, कमाएंगे तो नाम होगा, <laughs> नाम होगा तो फिर हम इलेक्शन लड़ेंगे, फिर लोगों को सुविधाएं देंगे, यही होता है, ठीक है। इसमें जबकि निजी प्रशासन एक व्यावसायिक गतिविधि है जो किसी व्यावसायिक उद्यम के संचालन, प्रबंधन और संगठन के लिए समर्पित होती है। मतलब उनका उद्देश्य होता है कि हमारी ये फर्म है, हमारी सोसाइटी है या फिर हमारा फाउंडेशन है, इससे हम लोगों की हेल्प करते हैं और उसी के माध्यम से इन सब चीज़ों का संचालन किया जाता है और बहुत लोग डोनेशन भी करते हैं और उन्हें फिर लोगों को मदद की जाती है, उनके उनकी सुविधाओं दी जाती हैं या फिर उनको जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, जिसके पास सुविधाएँ नहीं तो उनको जो सुविधाएँ दी जाती है वो निजी प्रशासन के द्वारा दी जाती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार इसमें दोनों में लिखेंगे अंतर, ठीक है। और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। अगला कि आधुनिक राज्य में लोक प्रशासन की क्या भूमिका है, मतलब कि आधुनिक जो राज्य है समय का, उसमें लोक प्रशासन की क्या रोल है, क्या भूमिका, वो आपको बताना है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि लोक प्रशासन का मुख्य कार्य, लोक प्रशासन का मुख्य कार्य की नीतियों को लागू करना है, मतलब कि मुख्य जो कार्य होता है वो जो नीति होती है, जो पॉलिसी होती है, उनको लागू करना होता है। यही कारण है कि राज्य की नीतियाँ कितनी भी श्रेष्ठ और अच्छी क्यों ना हो, यदि उन्हें अयोग्यता से लागू किया जाता है तो भयंकर परिणाम निकलते हैं। मतलब कि योग्यता के हिसाब से नहीं लागू किया जाएगा, क्वालिटी के साथ नहीं लागू किया जाएगा, या फिर जो योग्य है उसके लिए नहीं बनाया जाएगा, या फिर अयोग्य वाले इंसान बनाएंगे तो गलतियाँ होंगी, ठीक है। तो गलतियाँ होंगी तो उसका परिणाम जो गलत ही होगा। अगर आप परीक्षा होगी, परीक्षा में अगर आप गलत लिख के आएंगे या फिर जो चीज़ें हैं उसको सही नहीं लिखेंगे तो आपको उसका परिणाम गलत ही आएगा, यानी कि फेल ही होंगे। उसी तरह यहाँ पर भी वही बताया गया है कि अगर नीतियाँ जो हैं वो श्रेष्ठ क्यों ही ना हो, यदि उसमें अयोग्यता से लागू की गई, मतलब कि अगर आपके पास योग्यता नहीं है उसके हिसाब से लागू किया, आपकी नॉलेज ही नहीं है और आपने नीतियाँ लागू कर दी हैं तो उसका भयंकर परिणाम तो आएगा ही आएगा, ठीक है।
वही बात है कि आप लिख चाहे जितना है, अगर आपने गलत लिखा है तो नंबर कहाँ मिलेंगे भैया, ठीक है, एग्जाम में। तो वही आप बात यहाँ पर है कि लोक प्रशासन के महत्व को देखते ही इसे आधुनिक सभ्यता का हृदय कहा गया है। इस तरह लिख देंगे उत्तर, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। मेन पॉइंट दो चार छः लाइन दस लाइन आप अच्छे से लिखेंगे, बाकी बना के भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन कुछ लाइन तो आपको एकदम परफेक्ट लिखनी होंगी। इसी तरह कुछ क्वेश्चन और हैं, ये पूरी पूरी पीडीएफ आपको हम आ, मिल जाएगी, आपको हमारी वेबसाइट से भी मिल जाएगी। वेबसाइट अभी एक्टिव होने वाली है, उसी पे डालेंगे तो वहीं पर मिल जाएगा। फिलहाल टेलीग्राम व्हाट्सएप पे मैसेज करके आप हमसे मैसेज करके ये प्राप्त कर सकते हैं। और ये आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद।